किसान भाइयों, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार से डॉक्टर रामअवतार जी हमारे साथ में हैं। ये कृषि वैज्ञानिक हैं, ऐसा कह सकता हूं कि सरसों वैज्ञानिक हैं, एच ए यू हिसार में तिलहन अनुभाग के हेड हैं। तो इनसे बात करेंगे क्योंकि सरसों की बिजाई का समय है, तो सरसों की बिजाई का सही समय कब तक है, पछेती बिजाई कब तक कर सकते हैं, कौन सी खाद डालें, यूनिवर्सिटी की कौन कौन सी वैरायटियां लेटेस्ट हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। पिछले साल काफ़ी किसानों ने घर का बीज लगाया, लेकिन डॉक्टर साहब उपचारित करने का कुछ किसानों को पता नहीं है, गलत सलत दवाई लगा देते हैं, बाद में जर्मिनेशन में दिक्कत आ जाती है। ये हम डॉक्टर साहब से जानेंगे। इसके अलावा सरसों की बिजाई करते समय पर कौन सी खाद हमें डालनी चाहिए नीचे, प्लस इसमें मैं एक पॉइंट और ऐड करना चाहूँगा डॉक्टर साहब की डीएपी की किल्लत हो जाती है इस टाइम के ऊपर, तो डीएपी का मेन विकल्प कौन सा है सरसों के लिए हम बात करें तो। सर आपका स्वागत है Dear Kisan पर।
नमस्कार।
सबसे पहले आप बताइए कि सरसों की बिजाई का समय सही कब तक रहता है?
देखिए, सबसे उपयुक्त जो समय है वो 10 से 20 अक्टूबर के बीच में हम सरसों का मानते हैं, क्योंकि 10 से पहले करें तो उसमें आपका अधिकतम वाला तापमान जो है वो ज़्यादा रहता है, तो जो आपके नए नए पौधे उगे हैं उनके मरने का अंदेशा रहता है, पौधों की संख्या कम हो जाएगी और उससे आखिरी में क्या है कि उपज पे प्रभाव पड़ता है विपरीत उससे।
हम्म, हम्म। जी, ये तो बात हुई बिजाई के टाइम की। अगर बात करें डॉक्टर साहब, टेम्परेचर का अहम रोल होता है, तो टेम्परेचर क्या चाहिए रहता है सरसों के जर्मिनेशन के लिए बढ़िया?
देखिए, सबसे बढ़िया तो 32-33 के आसपास हम बताते हैं कि अधिकतम तापमान 32-33 हो तो वो बिल्कुल सही है, लेकिन आजकल जो हमारी जितनी भी किस्में आ रही हैं वो 34-35 तक भी अच्छा सर्वाइव करती हैं, तो लेकिन उससे ज़्यादा हम उसके लिए सिफारिश नहीं करते कि 37-38 अगर अधिकतम तापमान है तो उसकी बिजाई करें, उसमें तो पौधों के मरने का अंदेशा रहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल डॉक्टर साहब, यूनिवर्सिटी की वैरायटियाँ भी काफ़ी अच्छी हैं। पिछले साल की बात करें तो 725 ने बढ़िया पैदावार निकाली है पिछले 2-3 साल से, और लेटेस्ट वैरायटी भी निकाली है यूनिवर्सिटी ने RH 1975। तो एक बार वैरायटियों के बारे में और बताइए कि यूनिवर्सिटी की सरसों की वैरायटियाँ कौन-कौन सी हैं?
देखिए, बहुत अच्छी अच्छी किस्में हमने पिछले 6-7 सालों में दी हैं। अगर किस्मों की बात करें तो RH 725 तो आप जिक्र कर ही रहे हैं, बहुत अच्छी किस्म है, इसको हम ऑलराउंडर किस्म बोलते हैं, हर तरह की ज़मीन पे फिट है, अगेती कर दो पछेती कर दो, किसी भी कंडीशन में हो चाहे, ये जो है किसान को जो है जो है पैदावार दे देगी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इसके अलावा भी RH 761 है, वो इसके एक साल बाद आई थी, वो भी बहुत अच्छी किस्म है।
हम्म, हम्म।
और उसके बाद जो है RH 1424 है, RH 1706 है, और अब लेटेस्ट जो आई है RH 1975 है।
हम्म, हम्म।
तो इनमें से सत्रह जीरो छः जो उसका तेल जो है वो उच्च क्वालिटी का तेल है, तो वो उसको हम क्वालिटी वाली वैरायटी बोलते हैं क्योंकि तेल बहुत अच्छा है उसका।
हम्म। हम्म, हम्म।
और उसमें इरुसिक अम्ल जो है वो दो परसेंट, दो प्रतिशत से कम है, तो वो सेहत के लिए बहुत अच्छा रहता है।
हम्म, हम्म।
और उसके बाद एक अभी अभी हमने हाइब्रिड भी चिन्हित हुआ है हमारा, हमारी यूनिवर्सिटी का, उसका नाम है आर एच एच इक्कीस जीरो एक। तो ये तो है किस्में जो है।
हम्म, हम्म।
और आपको बिजाई का समय मैंने बता दिया, दस से बीस जो है इसका बेस्ट टाइम है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
वैसे बिजाई पूरे अक्टूबर कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और कुछ हमारे जो कुछ इलाके हैं जहाँ पर जो है कपास के बाद भी सरसों की बिजाई कर रहे हैं, तो वो भी पहले हफ्ते दूसरे हफ्ते तक जो है आखिरी तक कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, ये जो वैरायटियाँ आपने बताई यूनिवर्सिटी में इनका बीज किसान मेले में तो अब की बार प्रचुर मात्रा में मिला किसानों को 725 का भी, लेकिन अब फिलहाल इनका बीज क्या यूनिवर्सिटी में है और कब तक मिलेगा, ये थोड़ा सा आप कवर करिए इसमें।
देखिए, इस बार जो है उन्नीस पचहत्तर, आर एच उन्नीस पचहत्तर का बीज तो थोड़ा सा कम था क्योंकि नई वैरायटी आई है अभी, तो इसी साल तो जो है रिलीज हुई है, लेकिन बाकी किस्मों का खूब भरपूर मात्रा में बीज उत्पादन हुआ है और खूब सारा बीज किसान भाई लेके गए हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इस समय भी जो है उपलब्ध होगा इन तीन किस्मों का, तो आर एच सात सौ पच्चीस है, आपके आर एच चौदह चौबीस है, आर एच सत्रह जीरो छः है, तो इन किस्मों का तो अब भी उपलब्ध होगा, तो किसान भाई ले सकते हैं और हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय से आप जो है संपर्क कर सकते हैं इसके लिए।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, बात आती है सीड ट्रीटमेंट की, जैसा मैंने स्टार्टिंग में जिक्र किया, बहुत बड़ा सवाल है, तो सीड ट्रीटमेंट कैसे करें, इसके क्या बेनिफिट मिलते हैं किसानों को, थोड़ा सा बताइए।
हाँ, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। देखिए, किसान भाई जो है, जो है बहुत कम लोग ही हैं, बहुत कम किसान हैं जो बीज का उपचार कर रहे हैं, और हम ये कह रहे हैं कि ये सबसे ज़रूरी जो है बिंदु है, बीज का उपचार ज़रूर करें। और इसके लिए कार्बेंडाजिम नामक एक फफूंदनाशक आता है, उसका दो ग्राम प्रति किलो बीज के हिसाब से उसको बस रगड़ के जो है वो उसको चिपका चिपक जाएगा उस बीज पे, और इस तरह से उपचार करके जो है उसको बिजाई से पहले उपचार कर दें और उसके बाद बिजाई हम कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है।
बिल्कुल। सर, बात करें बिजाई के टाइम पर नीचे खाद कौन सी डालें सरसों में, तो ये खाद की मात्रा बताइए आप, और एक ये बताइए कि डीएपी का विकल्प कौन सा है सरसों के लिए।
देखिए, इसमें डीएपी जो है बहुत सारे किसान डीएपी प्रयोग कर रहे हैं और उसके विकल्प के, विकल्प के तौर पे जो है एसएसपी भी कर सकते हैं प्रयोग।
हम्म, हम्म।
तो इसमें दोनों ही हैं। अगर डीएपी का कर रहे हैं तो उसकी मात्रा मैं आपको बता दूं, उसमें आधा कट्टा डीएपी और उसमें जो है लगभग आधा ही कट्टा यूरिया, ये तो बिजाई के समय हो जाएगा। और उसके बाद जो है पहले पानी पे भी जो है इतनी मात्रा जो है यूरिया जो है आप उसमें प्रयोग कर सकते हैं। और दूसरा इसमें अगर हम डीएपी अगर डाल रहे हैं तो सल्फर बहुत ज़रूरी है इसके लिए।
बिल्कुल।
तो इसके लिए जिंक सल्फेट अलग से भी प्रयोग में ला सकते हैं 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, या जो है दो कट्टे जो है 100 किलो के आसपास जो है जिप्सम का प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
अन्यथा अगर एसएसपी का प्रयोग कर रहे हैं तो आपका डेढ़ कट्टा जो है एसएसपी प्रति एकड़ के हिसाब से, और उसमें जो अलग से 35 किलोग्राम आपने यूरिया जो है उसके साथ मिला के ये बिजाई के समय हो जाएगा, और इतना ही यूरिया पहले पानी पे जो है किसान भाई ने देना है।
हम्म, हम्म। जी डॉक्टर साहब, मेरा लास्ट सवाल आपसे है, क्योंकि 2-3 सालों से उखेड़ा की समस्या सरसों में बढ़ती जा रही है, तो उखेड़ा से जो है निजात कैसे पाएं, कंट्रोल कैसे करें सरसों में?
हाँ देखिए, ये जो है सबसे मुख्य बीमारी है और पिछले कई सालों में बहुत ही जो है ज़्यादा के ज़्यादा स्तर पे जो है उभर के आ रही है। पिछले साल भी जो है इस बीमारी ने जो है काफ़ी नुकसान किया है। जहाँ पर भी किसान ने जो है इसका स्प्रे नहीं किया या बीज का उपचार नहीं किया तो इससे काफ़ी नुकसान किसान भाइयों को हो सकता है। तो इसके लिए बीज उपचार हमने बताया जैसे, और उसी फफूंदनाशक का आपने जो है दो स्प्रे ज़रूर करने हैं। ये बीमारी आए चाहे ना आए, स्प्रे ज़रूर करने हैं, इसकी इंतजार नहीं करनी कि आए तो इसके स्प्रे करें। तो इसके लिए पॉइंट वन परसेंट कार्बेंडाजिम, यही फफूंदनाशक, और ये पैंतालीस पचास दिन पे, और दूसरा जो है दूसरा स्प्रे, एक स्प्रे इसी का पैंतालीस पचास दिन पे, दूसरा स्प्रे साठ पैंसठ दिन पे।
हम्म, हम्म,
पॉइंट वन परसेंट यानी एक ग्राम आपकी दवाई और एक लीटर पानी, सौ ग्राम दवाई सौ लीटर पानी, या पाँच सौ ग्राम दवाई पाँच सौ लीटर पानी। तो इस अनुपात में जो है इसको प्रयोग कर सकते हैं और स्प्रे कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो इस प्रकार से डॉक्टर रामअवतार जी ने हमें बताया कि सरसों की बिजाई किस टाइम तक आपको करनी चाहिए और कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। जो मेन सवाल थे वो मैंने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। RH 1975 लेटेस्ट वैरायटी है, उसका अलग से मैंने वीडियो शूट यहाँ पर डॉक्टर साहब के साथ में किया है पूरा डिटेल में, वो आपको जल्द मिलेगा। और आने वाले सीजन में इस वैरायटी की पूरी डिटेल में वीडियो यहाँ से यूनिवर्सिटी से आपको मिलती रहेंगी। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।